जम्मू कश्मीर सरकार ने कल एक गवर्नमेंट ऑर्डर इशू किया है। इस गवर्नमेंट ऑर्डर में उन्होंने एक Special Task Force बनाई है, जिस टास्क फोर्स के चेयरमैन एडीजीपी सीआईडी J&K होंगे और उनके साथ में गृह मंत्रालय का, माफ़ कीजिएगा, गृह जो हमारा गृह विभाग विभाग है उसके एक एडिशनल सेक्रेटरी रैंक के ऑफिसर उनके साथ रहेंगे member. Law justice and parliamentary affairs विभाग से एक मेंबर वहाँ से रहेंगे और एक कंसर्न डिपार्टमेंट, यानी मान लीजिए पीएचई विभाग का अगर कोई कर्मचारी है जिसको लेकर सरकार को ये लग रहा है कि इसके आतंकी संगठनों के साथ या अलगाववादी संगठनों के साथ रिश्ते नाते हैं, तो जिस भी डिपार्टमेंट का वो कर्मचारी होगा उस डिपार्टमेंट का भी एक मेंबर इस कमेटी में होगा और वो एडिशनल सेक्रेटरी रैंक का अफसर होना चाहिए। टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या है? उन तमाम मुलाजिमीन के, उन तमाम कर्मचारियों के केसेस को स्क्रूटनाइज करना जो आर्टिकल 3112 सी भारत के संविधान का है, उन जिन कर्मचारियों के खिलाफ इस आर्टिकल के तहत कार्रवाई बनती हो। नंबर दो, उन तमाम एम्प्लॉयज़ के रिकॉर्ड्स कंपाइल करना जहां पर भी ज़रूरत पड़े और उसे इस कमेटी को, उस कमेटी को रेफर करना जो जीएडी ने 30 जुलाई 2020 को बनाई थी। तीसरा, टेरर मॉनिटरिंग ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उनके साथ एंगेज करना ताकि इन एम्प्लॉयज़ को, इन कर्मचारियों को आइडेंटिफाई किया जा सके और तमाम एजेंसीज से, डिपार्टमेंट से इस मामले में जितनी मदद ली जा सके वो ली जाए। और ये भी कहा गया है कि टाइम बाउंड मैनर में ये Special Task Force जो है केसेस को स्क्रूटनाइज करेगी और इस टास्क फोर्स की मदद सीआईडी विभाग करेगा। अब ये जो ऑर्डर इशू किया गया है ये कल का इशू किया गया है, अभी तक अलग अलग अखबारों में इसको लेकर लेख नहीं आए और इम्पॉर्टेंट वेबसाइट्स के ऊपर इसको लेकर अभी तक किसी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं की है और ना ही किसी ने अभी तक इसके ऊपर कुछ ख़ास लिखा है। लेकिन thestraightline के ऊपर कोशिश करेंगे ये समझने की कि आखिरकार सरकार ने ये ऑर्डर इशू किया क्यों। थोड़ा सा अगर हम जम्मू कश्मीर के इतिहास में चले जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि जम्मू कश्मीर के अलग-अलग विभागों में ऐसे कर्मचारी काम जरूर करते थे जो एक तरफ तो अलगाववादी सोच का प्रचार करते थे और दूसरी तरफ सरकारी मुलाजमत भी करते थे। यानी जिस सरकार के आप मुलाजिम हैं उसी सरकार को गालियां निकालने का काम करना, उसी सरकार के खिलाफ षड्यंत्र रचाना रचना, उसी सरकार के खिलाफ लोगों को इंस्पायर करना कि जनाब देखिए सरकार जुल्म कर रही है, काम ठीक नहीं कर रही है, हम आपके साथ हैं, आप आगे आगे चलिए, हम आपके पीछे पीछे हैं। और खुद पूरी जिंदगी पीछे पीछे रहे, कभी सामने नहीं आए। और नतीजा उसका यह निकला कि इन्हीं कर्मचारियों में से बहुत सारे कर्मचारी ऐसे हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर पहुंचकर रिटायर हुए। कुछ वो लोग भी थे जिन्होंने उन्नीस सौ उनानवे नब्बे की दहाई में और उसके बाद भी बाद वाले सालों में सरकारी मुलाजमत से इस्तीफा दिया था और लिखित रूप में यह कहा था कि हम ये मुलाजमत नहीं करेंगे। कुछ कर्मचारी वो भी थे जिन लोग जिन्होंने इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया कि जी हमें इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? हमें इसलिए नहीं चाहिए क्योंकि हम ये मानते हैं कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग नहीं है। हम ये मानते हैं ये एक डिस्प्यूट है जिसके चलते हम जो हैं अलग थलग रहना चाहते हैं। और उसके बाद यही कर्मचारी जब एक अलग रूप में, एक अलग शक्ल में, एक अलग पोजीशन पर पहुंचे तो यही उपदेश देते नजर आए कि हमें भारत के संविधान के प्रति कितना ईमानदार होना चाहिए, हमें संविधान को कितना मानना चाहिए। और उसके बाद यही लोग ये उपदेश देते हुए भी नजर आए कि हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए। उसके बाद इन्हीं में से बहुत सारे लोग ये सब कुछ करते भी नजर आए कि किसे पीएसए में बुक करना है, किसको किसके खिलाफ पीएसए में कार्रवाई करनी है। मगर ये लोग इनकी ये लोग अपनी लाइफ एंजॉय करते रहे। और ये एक विभाग के साथ नहीं हुआ, ये बहुत सारे विभागों के साथ हुआ है। सरकार के पास ये डिटेल्स हमेशा थी, सरकार को हमेशा मालूम था कि कौन कर्मचारी किस पोजीशन पर क्या कुछ कर रहा है। आज भी बहुत सारे लोग, और ये भी जम्मू कश्मीर में आलम लोगों ने देखा है कि अलग-अलग अलग-अलग अखबारों के साथ लोग जुड़े हुए थे, अलग-अलग वेब पोर्टल्स के साथ लोग जुड़े हुए थे, और उन अखबारों और वेब पोर्टल्स पर आकर जो वो लेख लिखते थे, और वो लेख भी शाम को सात बजे के बाद लिखते थे, सात बजे तक वो सरकारी कर्मचारी हुआ करते थे। ऐसा कमाल का मतलब कॉम्बिनेशन आपको पूरे देश में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। डॉक्टर प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं, हम पत्रकार सुबह से लेकर शाम तक डॉक्टर्स की प्राइवेट प्रैक्टिस बंद होनी चाहिए, इसके लंबे लंबे लेख हम लोग लिखते हैं। अगर सरकारी मुलाजिम दुकान खोल ले और दुकान के ऊपर शाम को पांच बजे के बाद बैठे, तो हम ये लेख लिखने में समय नहीं वेस्ट, टाइम वेस्ट नहीं करते थे कि देखिए जी इसने पैसा कहां से इतना लाया और दुकान खोल गया अपनी, इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। यानी हम पत्रकार जब समाज के अलग अलग वर्गों को लेकर भाषण झाड़ना शुरू करते हैं और ये कहते हैं कि हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं और बाकी पूरे का पूरा समाज जो है वो गड़बड़ है, पूरे समाज में कुछ भी ठीक नहीं है, तो बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम जब समाज को लेकर कोई कटाक्ष करना शुरू करें तो शकूक व शुबहात से हमें जरा ऊपर होना चाहिए। सात बजे तक तक आप सरकारी मुलाजमत करते हैं, सात बजे तक आप राजभवन के चक्कर लगाते हैं, सात बजे तक आप राजभवन के में जो गद्दी नश, राजभवन में जो बड़े बड़े लोग हैं उनसे मिलने के लिए जाते हैं। आप एक समय वो भी था कि आप मुख्यमंत्री के आवास पे जब मन करता था तब चले जाते थे, मुख्यमंत्री के आवास पे जब दिल करता था तब चले जाते थे। और दूसरी तरफ आप सरकारी कर्मचारी भी हैं, आप सरकारी कर्मचारी हैं और आप एक पूर्व मुख्यमंत्री के एडवाइजर भी हैं, आप सरकारी कर्मचारी हैं, एक अखबार के एडवाइजर भी आप हैं, आप सरकारी कर्मचारी हैं, अलगाववादियों के एडवाइजर भी आप हैं, आप सरकारी कर्मचारी हैं, आतंकवादियों के साथ आपका कोऑर्डिनेशन भी बड़ा अच्छा है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये सीआईडी डिपार्टमेंट के पास बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि किस तरीके से अलग अलग सरकारी विभागों में काम करने वाले कर्मचारियों ने सरकारी पैसे का भी बहुत जबरदस्त तरीके से आनंद लिया और दूसरी तरफ आम जम्मू कश्मीर के नागरिकों के बच्चों को यह कहा कि वो आजादी की चिड़िया जो है ना वो पेड़ के ऊपर बैठी हुई है, बस इस आजादी की चिड़िया को हमने पेड़ पे बैठी हुई है, बस थोड़े दिनों की बात है, थोड़े दिनों की बात है। नतीजा ये निकला कि आज देश का हमारा, हमारे देश में कोई कोना ऐसा नहीं है जहां किसी मां ने जम्मू कश्मीर की इस भट्टी में अपना लाल नहीं खोया है। आज जम्मू कश्मीर में शायद ही कोई एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट होगा, कोई एक ऐसा जिला, कोई एक ऐसी तहसील होगी, कोई एक ऐसा गांव होगा जिस गांव में एक मां आपको ये कहानी सुनाते हुए नहीं मिलेगी कि एक ही मेरा लाल था, वो मेरे घर का की देखरेख करने वाला था, मेरे बच्चों मेरे घर की देखरेख करने वाला था। मुझे उम्मीद और तवक्का अब उससे ये थी कि मेरा बुढ़ापा बहुत अच्छा अब गुजरेगा क्योंकि मेरा बच्चा जवान हो चुका है, अब ये सरकारी मुलाजमत करेगा और सरकारी मुलाजमत करने के बाद ये इस घर की देखरेख करेगा। उसी एक बच्चे को किस आदमी ने कान में ये डाला कि आजादी की चिड़िया पेड़ पे बैठी हुई है, आप फौरन जाओ और आजादी की चिड़िया को लेकर आ जाओ, और वो बच्चा चला गया। और उसके बाद आप देखते हैं कि एनकाउंटर्स में होता क्या है। कितने सारे नौजवान आपने पिछले पांच सालों में एनकाउंटर्स में मारे गए। कितने सारे घर ऐसे हैं जिन माओं को फौज ने, पुलिस ने, अलग अलग एजेंसीज ने एनकाउंटर साइट्स पर लाया और वहां से कहा कि अपने बच्चे को बुलाइए, इसको कहिए कि बंदूक छोड़कर ये बच्चा जो है दोबारा से आकर आपके साथ मिल जाए, मुख्य धारा में शामिल हो जाए, हम इसकी पूरी मदद करेंगे।
कितने सारे सीन आपको ऐसे देखने को मिले, कितनी एनकाउंटर साइट्स कश्मीर में ऐसी हैं, और जो कुछ कश्मीर में हुआ उसके नतीजे में देश भर में कितने ऐसे घर हैं जिन घरों में माएँ आज भी ये सवाल पूछती हैं, हमारे देश का एक भाग, हमारे देश का एक अंग, आखिरकार इसमें परेशानी क्या ऐसी है कि एक बाहर के देश के कहने के ऊपर, उनके बहकावे और उनके उकसावे के ऊपर वो अपने ही देश के नागरिकों के ऊपर, अपने ही देश की सेना के ऊपर, अपनी ही फौज के ऊपर गोली चलाते हैं? आखिरकार ऐसा है क्या? और ये जो आइडियोलॉग्स थे, इन आइडियोलॉग्स ने अपने पुत्रों से ये कहा कि बेटा आपका काम जो है ना, ये वाला काम आपका नहीं है, आप इंग्लैंड जाइए, वहां से डिग्री लाइए, आप हार्वर्ड जाइए, वहां से डिग्री लाइए। हार्वर्ड की डिग्री जब आप लाएंगे ना, प्रवक्ता आप ही बनेंगे। हार्वर्ड की डिग्री जब आप लाएंगे ना, तो ये मेरे बाद जो राजनीतिक कार्यक्रम है ये सारा आप ही ने संभालना है। नतीजा ये निकला कि कश्मीर में सेकंड रंग की लीडरशिप आम लोगों के बीच से कभी निकली ही नहीं। सेकंड रंग की लीडरशिप गरीब घरों से हमने बाहर आती हुई कभी देखी ही नहीं। सेकंड रंग की लीडरशिप गरीब परिवारों से किसी ने नहीं देखी। देखा ये एक परिवार जिस जो सत्ताधारी दल है या जो सत्ता में परिवार है, उसी परिवार के लोग आगे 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 आते गए, उसके अलावा कोई दूसरा आदमी सामने नहीं आ सका। आतंकवादियों से सिर्फ सरकारी बाबुओं के नहीं, सरकारी अफसरों के नहीं, कर्मचारियों के नहीं, बल्कि नेताओं के कनेक्शन भी रहे हैं। इसके प्रमाण भी इंटेलिजेंस ब्यूरो के पास भी हैं और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के पास भी हैं। आप उनका उल्लेख क्यों नहीं करते? नेताओं को छूट क्यों? छूट सिर्फ नेताओं को छूट क्यों? गाज सिर्फ सरकारी मुलाजमों के ऊपर क्यों गिरे? उन लोगों से भी सवाल क्यों नहीं पूछा जाए जिन लोगों ने अपनी गाड़ियों में आतंकवादियों को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने का काम किया? क्या डोडा भद्रवाह किश्तवाड़ साइड में ये काम नहीं हुए? क्या कश्मीर घाटी में ये काम नहीं हुए? क्या ये जानकारी सीआईडी विभाग के पास नहीं है? ये सारी जानकारियां अगर आपके पास हैं और अब अगर कार्रवाई सरकारी मुलाजिम जो हैं तो सरकारी तनख्वाह सरकारी लेते हैं और सरकारी मुलाजिमों में वो भी कुछ एक नंबर है जिस नंबर में वो लोग हैं जिन लोगों ने बड़े खूबसूरत महलात अपने बनाए हैं, टीक के सोफे उनके घर में जब आप देखते हैं तो आप हैरान होते हैं कि भाई आप तो आजादी का राग पूरी दुनिया को सुनाते हैं, आप तो सिस्टम में रहकर ये कहते हैं कि सिस्टम के खिलाफ क्या कुछ करने की जरूरत है, तो ये टीक का सोफा आपके घर में क्यों नहीं आया? जो आइडियोलॉग्स बने उन आइडियोलॉग्स ने आइडियोलॉग बनकर अपने जीवन को तो सुख, सुखी और अपने जीवन को तो बड़ा बेहतरीन कर दिया, लेकिन आम कश्मीरी, आम जम्मू कश्मीर के नागरिक के जीवन को नर्क से बदतर कर दिया। आप आज तलवाड़ा चले जाएं, तलवाड़ा में आपको एक बड़ी तादाद में वो परिवार मिलेंगे जो अपने घर बार छोड़कर तलवाड़ा में रहने पर मजबूर हैं। आज भी बेसिक सुविधाएं उन तलवाड़ा के गरीबों के पास नहीं हैं। आज भी बेसिक सुविधाओं से वो तलवाड़ा के गरीब वंचित हैं। कश्मीरी पंडित एक बड़ी तादाद में आज भी जो जम्मू में या अलग अलग देश के कोनों में रह रहे हैं, जरा उनके पास भी जाइए, उनसे पूछिए कि आपने किस तरीके से तीन मंजिल वाले घर से आप एक एक छोटे से क्वार्टर के अंदर दो कमरों में रहने पर मजबूर क्यों हैं, और उन्हीं दो कमरों में बाप बेटा भी, बहन भी और जीजा भी। ये सब हालात, ये सब कुछ इतिहास हमारे इतिहास का हिस्सा है। और इसमें मैं माइनस कतई नहीं कर रहा जम्मू कश्मीर घाटी के वो तमाम लोग जिन लोगों ने अपने बच्चे पिछले तीस साल में इस आतंकवाद और अलगाववाद की भट्टी में खोए हैं, उन परिवारों को इस सबसे मिला क्या और आज उन परिवारों की हालत क्या है। दुख और तकलीफ के सिवा उन परिवारों के पास कुछ नहीं है। और आज भी सिस्टम में वो सब लोग मौजूद हैं जिन लोगों ने सिस्टम का इस्तेमाल करके इन सब परिवारों को वहां पहुंचाया जहां ये परिवार आज हैं। सरकार ने कदम लिया, सराहनीय कदम है, लेकिन इस कदम को क्या सरकार आगे बढ़ा पाएगी? क्या सरकार इस कदम को उस पोजीशन वहां तक ले पाएगी जहां पर कम से कम इस चीज को सुनिश्चित किया जाए कि अगर आप कोई आइडियोलॉग हैं, आप कोई अलग विचारधारा के हैं और आपको लगता है कि जो सिस्टम कर रहा है वो सही नहीं है, तो आप सरकारी मुलाजमत भी नहीं करेंगे? आप सरकारी बाबू बनकर सिस्टम में बैठकर सिस्टम के मजा भी लेंगे, सिस्टम की एसी की हवा भी लेंगे, और उसके बाद क्या कहते हैं अलगाववादी खेमे में बैठकर आप चाहेंगे कि लोग आपकी पीठ भी थपथपाएं कि कमाल का आदमी है, दिन में क्या कहते हैं अलगाववादियों के खेमे में होता है और दिन में माफ कीजिएगा सरकारी खेमे में होता है और शाम को अलगाववादी खेमे में। ये जम्मू कश्मीर की सच्चाई है। इसी के चलते बहुत बड़ी तादाद में जम्मू कश्मीर में लोग परेशान हैं। उम्मीद और तवक्का ये सरकार ने ये जो कदम उठाया है, इस कदम में उन लोगों को विक्टिमाइज नहीं किया जाएगा जिनका कोई कसूर नहीं, लेकिन उनको बख्शा नहीं जाएगा जो बैठे तो सरकारी कमरों में हैं लेकिन ख्वाब Azadi का देख रहे हैं।